નમસ્કાર, news for India માં આપનું સ્વાગત છે. હું છું આપની સાથે કુમાર બારોટ. નજર કરીએ આજના સમાચારો પર. નદીની રેતમાં રમતું એ નગર રિવરફ્રન્ટની પાળી ઉપર બેસતું થઈ ગયું. લાલ બસ અને રિક્ષામાં ફરતું એ નગર મેટ્રોમાં દોડતું થઈ ગયું. અડધી ચા અને ચવાણા ધરાવતું એ નગર રાત દિવસ એસજી હાઈવે અને સિંધુ ભવન પર બેસતું થઈ ગયું. મારી ભીતર રહેતું, ધબકતું, મને જીવાડતું એ નગર એટલે મારું અમદાવાદ. Happy birthday Ahmedabad. જી હા, છવ્વીસમી ફેબ્રુઆરીએ અમદાવાદનો જન્મદિવસ એટલે કે સ્થાપના દિવસ. છવ્વીસમી ફેબ્રુઆરીએ શહેરની સ્થાપનાને છસો ને તેર વર્ષ પૂર્ણ થયા છે. પેલી કહેવત છે ને કે જબ કુત્તે પે સસ્સા આયા તબ બાદશાહને નગર બસાયા. આ વાત અમદાવાદ શહેરની જૂની યાદોને વાગોળતા વડીલોના મુખેથી સાંભળવા મળે છે. ત્યારે અમદાવાદ શહેરના સ્થાપના દિવસ નિમિત્તે જુહાપુરા ખાતે એક સુંદર ઉજવણીના કાર્યક્રમનું આયોજન કરવામાં આવ્યું હતું. અમદાવાદના સમૃદ્ધ વારસાની ઉજવણીમાં સ્થાનિક શાળાના યુવા કલાકારોએ ચિત્રોના આકર્ષક પ્રદર્શનનું અનાવરણ કર્યું હતું. જુહાપુરા ખાતે આયોજિત આ કાર્યક્રમમાં શાળાના બાળકોની કલાત્મક પ્રતિભા દર્શાવવામાં આવી હતી, જેમણે અમદાવાદના સાંસ્કૃતિક અને ઐતિહાસિક મહત્વને તેમના જીવંત અને કાલ્પનિક સર્જનો દ્વારા સુંદર રીતે દર્શાવ્યું હતું. આ પેઇન્ટિંગ્સમાં સુંદર રીતે આઇકોનિક સીમા ચિહ્નો અને અમદાવાદને વ્યાખ્યાયિત કરતી વૈવિધ્યસભર સાંસ્કૃતિક ટેપેસ્ટ્રી કેપ્ચર કરવામાં આવી છે. આ પ્રદર્શન માત્ર વિઝ્યુઅલ ટ્રીટ જ નહીં, પરંતુ યુવા પેઢીમાં સર્જનાત્મકતા કેળવવા અને શહેરના અનન્ય વારસામાં ગર્વની ભાવનાને પ્રોત્સાહન આપવાના મહત્વ પર પણ ભાર મૂક્યો હતો. આપને જણાવી દઈએ કે છવ્વીસમી ફેબ્રુઆરી ચૌદસો ને અગિયારના દિવસે બાદશાહ અહમદ શાહે અમદાવાદ શહેરનો માણેક બુર્જ પાસે પાયો નાખ્યો હતો. અનેક હેરિટેજ સ્થળો અમદાવાદ શહેરમાં આવેલા છે, જેના થકી આજે ભારતના વર્લ્ડ હેરિટેજ સિટી તરીકે અમદાવાદ આજે વિશ્વભરમાં ઓળખ ધરાવે છે. અમદાવાદ શહેરની ઓળખ એવા હેરિટેજ સ્થળો ભદ્ર કિલ્લો, રાણીનો હજીરો, અહેમદ શાહ બાદશાહનો રોજો અને માણેક ચોક સહિતના ઘણા બધા સ્થળો જોવા માટે સહેલાણીઓ દેશ વિદેશમાંથી આ ઐતિહાસિક શહેરને જોવા માટે આવતા હોય છે.
ये पहली बार हुआ है कि किसी इंडिविजुअल एरिया के अंदर मुसलमानों की तरफ से इस तरह का प्रोग्राम का आयोजन किया है और हमारी जो विरासत है उसको संभालना हमारी जिम्मेदारी है। तो हमने ये प्रोग्राम स्कूल के बच्चों के तहत और दूसरे एन और सपोर्ट के तहत हमने ये प्रोग्राम को आयोजित किया है कि हम हमारी विरासत को लोगों तक पहुंचाएं और लोगों को उसके बारे में आगाह करें कि अहमदाबाद जो बसाया गया था उस वो, वो किसने बसाया था, कैसे बसाया था और इसके मॉन्यूमेंट्स क्या-क्या हैं अहमदाबाद के अंदर, जिसके वर्ल्ड हेरिटेज का जो दर्जा मिला है उसके बारे में बच्चों को भी बताया जाए अभी से।
कितनी स्कूल जुड़ी हुई है, कितने बच्चे आए?
इसमें वैसे तो तादाद तो सब सारी स्कूलों की है, लेकिन अभी फ़िलहाल दस स्कूलें हमारे साथ जुड़ी है, क्योंकि कल शब बारात थी, इस वजह से थोड़ा स्कूलों का छुट्टियाँ होती है तो मना करा उन्होंने।
मेरा नाम हाफिज़ सरफराज एडवोकेट है और ये जो प्रोग्राम रखा गया है ख़ास करके अहमदाबाद शहर की जो स्थापना हुई आज के दिन, बराबर, तो उसकी वजह से ये प्रोग्राम रखा हुआ है कि हमारे जो बच्चे हैं, जो अहमद शाह बादशाह ने हमें विरासत सौंप के गए हैं और राष्ट्रीय जो धरोहर है, जैसे झुलता मीनारा है, दादा हरी की वाव है, जामा मस्जिद है, चबूतरा है, हजीरा है, ये सारी चीज़ें हमारी राष्ट्रीय धरोहर है और हमारी विरासत है। ये सारी विरासतों को हमारे आने वाली पीढ़ी और आने वाले जो बच्चे हैं, हमारा भविष्य, वो याद रखे, इतिहास को भूले ना। इसलिए ख़ास करके हमने मोमेंटो का और सब बच्चों ने ड्राइंग बनाई है, उसके लिए प्रोग्राम रखा हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह।
वाह, आपने जो सवाल किया है यह ना दिल को छूने वाली बात बन जाती है। शहर अहमदाबाद 613 साल पहले क्या था, अब क्या हुआ है, और पाँच किलोमीटर का शहर आज 650 किलोमीटर का शहर बना है। शहर के अंदर में स्कूलें, शुरुआत में दो स्कूलें, तीन स्कूलें थीं और आज ज़्यादा नहीं मैं मान रहा हूँ, तब तक तो साढ़े तीन हज़ार, चार हज़ार स्कूल बन गई हैं। उतने बच्चे पैदा हुए हैं, एक वॉलंटियर्स बने हैं, एक फ़ौज बन गई है शहर को आगे ले जाने के लिए, टॉर्च को लेके आगे बताने के लिए कि ये मेरा शहर है। और यहाँ पे हम देख रहे हैं इतने बच्चे आए हैं, इतनी स्कूल के बच्चे आए हैं। Everybody will be a torch bearer. हर एक के इंसान, हर बच्चे के हाथ में एक मशाल रहेगी शहर की, शहर के धरोहर के, शहर की पहचान की। वो लोगों को बताएंगे मेरा शहर क्या है, आने वाली पीढ़ी को वो लोग बताने वाले हैं मेरा शहर है। This will create a responsible citizen, ये मान के चलिएगा। So I am very much happy. शहर बनता है बच्चों से बनता है, जवाबदार नागरिकों से बनता है। और आज हम जवाबदार नागरिकों के सामने खड़े रह के हम एक मैसेज देना चाहेंगे, शहर, शहर आपका है, शहर हमारा है, शहर हम सब लोगों के लिए है। ना ही इसमें कहीं पर डिवीज़न आया है। अगर आप हम शहर में देखेंगे तो एक बगल में कौन रहता था, कैसा रहता था, क्या रहता था, इत्मीनान से रहते थे। कहीं पर भी ये मैसेज नहीं था कि ये इस बिरादरी से है या उस बिरादरी से। It was a very very strong message that people were staying together, मज़े से रहते थे, खूब शौक से रहते थे। I am sure as such ये आज का शहर, आज की जो धरोहर को आगे लेके चलने वाली है, मेरी शुभकामना है। और I wish that शहर should be, people should be and everybody should be perfect, enjoying and have wonderful time. Thank you.
Sir, जिस तरीके से अहमदाबाद शहर का नाम बदलने की।
बात चलती है कर्णावती करने की, क्या हो सकता है?
शायद ये तो मुश्किल है, ऐसा मुझे लग रहा है। कर्नावती हो या नाम बदलने से अगर मैं बोलूँगा कि हीरोइन के नाम कि कपिल शर्मा, अगर उसका नाम कुछ और होता तो वो कॉमेडी नहीं करता क्या? करता, वो भी कॉमेडी करता, लेकिन नाम में ज़रूर से फ़र्क पड़ता है। शहर अहमदाबाद की पहचान हुई है अहमदाबाद से, तो अहमदाबाद की ही पहचान रहेगी। उसको बदलने की कोशिश हम इसलिए नहीं करेंगे क्योंकि पहचान हुई है, उसी नाम से बसाया गया है। तो मेरी राय तो ऐसी है कि कहीं पर भी शहर का नाम, किसी भी शहर का नाम बदलना नहीं चाहिए ऐसा।
अ, मेरा नाम हेमल शाह है। मैं चिराग खादी ग्राम उद्योग विकास संघ की चेयरपर्सन हूँ। और अ, सबसे पहले तो मैं अहमदाबाद के लोगों को Happy Birthday Ahmedabad के लिए प्रोत्साहित करना चाहूँगी। आज सिक्सटी सिक्स हंड्रेड थर्टीन उनका Happy Birthday दिन है, तो Happy Birthday Ahmedabad. और हम सेलिब्रेशन कर रहे हैं अभी अ, ये अपना जो ट्रस्ट है उनकी तरफ से, अल फलाह ट्रस्ट है उनकी तरफ से यहाँ पे बच्चों को बुलाया गया है, काफ़ी सारे लोगों को बुलाया गया है और Happy Birthday सेलिब्रेशन का जो मौका मिला है तो हम गंवाना नहीं चाहते। बच्चे बहुत हैप्पी है और हमारी जो अहमदाबाद की धरोहर है, आज की पीढ़ी है, आज की पीढ़ी जैसे आगे बढ़ेगी वैसे ही हमारा अहमदाबाद सब लोगों को जाना जाएगा। और सब लोगों को मैं फिर से बोलना चाहूँगी Happy Birthday Ahmedabad.